हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी के चैनल में आपका स्वागत है। आज का हमारा शिक्षा मनोविज्ञान का टॉपिक है समायोजन। इससे पहले हमारे छह टॉपिक पूरे हो चुके हैं। शिक्षा मनोविज्ञान का अर्थ परिचय, फिर इसके बाद अधिगम, अभिप्रेरणा, अभिवृद्धि और विकास, बुद्धि, और उसके बाद व्यक्तित्व वाले छह टॉपिक पूरे हो चुके हैं। आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में जो नंबर दिए हुए उन पर आप मैसेज करके या कॉल करके पूछ सकते हैं इसकी प्रोसेस। तो आज का हमारा टॉपिक है समायोजन। समायोजन क्या होता है? व्यक्ति की असीमित इच्छाएं और आवश्यकताएं होती हैं, और जब ये आवश्यकताएं सहज ही पूरी हो जाती हैं तो सुख का अनुभव होता है। लेकिन आवश्यकताएं पूरी नहीं होने पर व्यक्ति धीरे धीरे उसके साथ समझौता कर लेता है, और समझौते की यही प्रक्रिया क्या कहलाती है? समायोजन कहलाती है। तो अपने भी सभी की इच्छा होती है कि हम जॉब लगें, लेकिन किसी की जॉब नहीं लग पाती है और किसी के लग जाती है तो उसको सुख का अनुभव होता है, खुशी होती है। लेकिन अगर इतनी मेहनत करने के बाद भी किसी की जॉब नहीं लगती है तो व्यक्ति धीरे धीरे उनके साथ समझौता करना सीख जाता है और कोई और नौकरी, प्राइवेट जॉब ढूंढ लेता है और एक प्रकार से वो समझौता कर लेता है। और समझौते की यही प्रक्रिया क्या कहलाती है? समायोजन कहलाती है। अर्थात इसका अर्थ क्या हुआ कि अपने आप को परिस्थिति के अनुसार ढाल लेना ही क्या कहलाता है? समायोजन कहलाता है। जैसे एक निश्चित समय बाद जिम्मेदारियों का बोझ पड़ने लगता है, तो अगर जॉब नहीं लगी है तो अपने को परिस्थितियों के अनुसार ढलकर कोई दूसरी जॉब या काम देखना पड़ता है। तो इसका अर्थ यही हुआ समायोजन का कि अपने आप को परिस्थिति के अनुसार ढाल लेना ही क्या कहलाता है? समायोजन कहलाता है। अब हम देखते हैं समायोजन की परिभाषाएं जिसने दी हैं। पहले आते हैं बोरिंग और लैंगफील्ड। ये इंपॉर्टेंट परिभाषाएं बोरिंग और लैंगफील्ड की, कि बोरिंग और लैंगफील्ड ने कहा है कि वह प्रक्रिया जिसमें व्यक्ति की आवश्यकताओं और आवश्यकताओं को प्रभावित करने वाली परिस्थितियों में समझौता होता है उसे ही समायोजन कहते हैं। बोरिंग और लैंगफील्ड ने क्या कहा है कि वह प्रक्रिया जिसमें व्यक्ति की आवश्यकताओं और आवश्यकताओं को प्रभावित करने वाली परिस्थितियों में समझौता होता है उसे समायोजन कहते हैं। तो बोरिंग के अनुसार क्या है? समझौता ही समायोजन है। समझौता वर्ड आ रहा है तो समझौता ही समायोजन है। किसके अनुसार? बोरिंग और लैंगफील्ड के अनुसार समझौता ही समायोजन है कि वह प्रक्रिया जिसमें व्यक्ति की आवश्यकताएं और आवश्यकता को इफेक्ट करने वाली सिचुएशन में अंडरस्टैंडिंग हो जाती है, समझौता हो जाता है तो उसे समायोजन कहते हैं। तो बोरिंग के अनुसार समझौता ही क्या है? समायोजन है। फिर इसके बाद आता है गेट्स। गेट्स कहते हैं कि समायोजन जो है वो निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। हमें समायोजन निरंतर भर निरंतर करना पड़ता है। ये गेट्स कह रहे हैं कि समायोजन निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति क्या है, वातावरण के साथ संतुलन बनाने के लिए अपने व्यवहार में परिवर्तन करता है। तो गेट्स के अनुसार समायोजन निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति जो है वो वातावरण के साथ संतुलन बनाने के लिए क्या करता है, अपने बिहेवियर में चेंज करता है। तो गेट्स के अनुसार क्या है, समायोजन क्या है, संतुलन ही समायोजन है। बोरिंग के अनुसार समझौता ही समायोजन है। गेट्स के अनुसार संतुलन ही समायोजन है। याद रखिएगा, बोरिंग के अनुसार समझौता ही समायोजन है और गेट्स के अनुसार संतुलन ही समायोजन है। फिर आते हैं इसके बाद स्किनर महोदय।
इन्होंने क्या माना है समायोजन को? स्किनर के अनुसार समायोजन एक अधिगम प्रक्रिया है। तो स्किनर ने समायोजन को एक अधिगम प्रक्रिया माना है। अब आती है समायोजन की विशेषताएं क्या क्या हैं। समायोजन में व्यक्ति और पर्यावरण के मध्य संबंध हो पाता है। समायोजन में व्यक्ति और पर्यावरण के मध्य संबंध बन जाता है। समायोजन में सामाजिक अपेक्षाओं के अनुसार व्यक्तियों की आवश्यकताओं की संतुष्टि होती है। समाज जिन चीजों को मान्य मानता है उन्हीं चीजों को अपन आवश्यक मानते हैं। तो समायोजन में सामाजिक अपेक्षाओं के अनुसार व्यक्तियों की आवश्यकताओं की संतुष्टि होती है। समायोजन से व्यक्ति की कुंठा और द्वंद्व से उत्पन्न तनाव भी कम हो जाता है। अगर किसी चीज की जरूरत हो रही है लेकिन हमने उसमें एडजस्ट कर लिया है कि नहीं चाहिए वो चीज, तो समायोजन से क्या होता है, व्यक्ति की कुंठा और द्वंद्व से उत्पन्न जो तनाव होता है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। समायोजन से व्यक्तियों में रचनात्मक परिवर्तन आता है। समायोजन से व्यक्तियों में रचनात्मक परिवर्तन आते हैं। और समायोजन जो है किस पर निर्भर करता है, याद रखिएगा, समायोजन जो है वो बुद्धि पर निर्भर करता है। समायोजन किस पर निर्भर करता है, बुद्धि पर समायोजन निर्भर करता है। फिर आता है अपने कुसमायोजन। कुसमायोजन किसे कहते हैं? जब एक व्यक्ति स्वयं को जैविक और मनोवैज्ञानिक तथा सामाजिक आवश्यकताओं की संतुष्टि पाने में असमर्थता का अनुभव करता है तो व्यक्ति तनाव, दुश्चिंता, दबाव, भग्नाशा, कुंठा का अनुभव करता है, उसे ही कुसमायोजन कहते हैं। कुसमायोजन में अगर कोई इच्छा अपने को जरूरी है कि ये इच्छा अपने को पूरी होनी चाहिए, लेकिन वो अगर इतनी कुछ भी करने के बावजूद वो पूरी नहीं हो रही तो मन कुंठित हो जाता है, तनाव से ग्रसित हो जाता है, तो संतुष्टि पाने में असमर्थता का अनुभव करता है हमारा मन, तो व्यक्ति क्या करता है, तनाव, दुश्चिंता और दबाव, भग्नाशा, कुंठा का शिकार हो जाता है, उसे क्या कहते हैं, कुसमायोजन कहते हैं। अब आते हैं कुसमायोजन के तत्व कौन कौन से हैं। पहला आता है तनाव। तनाव क्या है? जब व्यक्ति वातावरण के अनुरूप व्यवहार नहीं कर पाता तो तनाव का शिकार हो जाता है। वातावरण के अनुरूप व्यवहार नहीं कर पाता, अगर किसी बात से वो चिड़चिड़ा है और वातावरण खुशनुमा है लेकिन वो खुश नहीं रह पाता है तो वो किसका शिकार हो जाता है, तनाव का शिकार हो जाता है। और ऐसी स्थिति में वह क्या अपनी क्षमता को कम पाता है। जब व्यक्ति एनवायरनमेंट के अनुरूप बिहेव नहीं कर पाता तो वो स्ट्रेस का शिकार होता है और ऐसी स्थिति में वह अपनी क्षमता को क्या करता है, कम पाता है। फिर इसके बाद आता है जेम्स ड्रेवर के अनुसार तनाव जो है खिंचाव की अनुभूति है। जेम्स ड्रेवर के अनुसार तनाव जो है वो खिंचाव की अनुभूति है और संतुलन में बाधा होने का अनुरोध है। यह परिभाषा दी है जेम्स ड्रेवर ने कि तनाव जो है वो खिंचाव की अनुभूति है। खिंचाव, तनाव का मतलब खींचना, किसने परिभाषा दी है, ड्रेवर ने। गेट्स ने कहा है कि तनाव जो है असंतुलन की स्थिति है। एक तो था संतुलन ही समायोजन है और गेट्स के अनुसार तनाव जो क्या है, असंतुलन की स्थिति है। फिर आता है दूसरा तत्व कुसमायोजन का, दुश्चिंता।
जब व्यक्ति की स्वाभाविक इच्छाएं पूरी नहीं होती तो वह उन्हें अवचेतन मन में दबा लेता है। जब व्यक्ति की स्वाभाविक इच्छाएं पूरी नहीं होती तो वह उन्हें अवचेतन मन में दबा लेता है, लेकिन समय आने पर यह पुनः चेतना के स्तर पर आने का प्रयास करती है, तो वो क्या कहलाती है? दुश्चिंता कहलाती है। फिर आता है दबाव। जब व्यक्ति प्रतियोगिता के कारण और अपने आत्मसम्मान के कारण अपने अहंकार पर अहंकार पर जो भार महसूस करता है तो उसे क्या कहते हैं? दबाव कहते हैं। अपन इतना ही कंपटीशन दे रहे हैं, लेकिन अपने रिलेटिव, रिश्तेदार और कोई भी जो भी है वो आपसे बार बार पूछते हैं कि इतनी परीक्षा दे चुका है, कब नंबर आएगा, तो अपने को शर्म महसूस होती है, थोड़ा गुस्सा भी आता है। तो आत्मसम्मान के कारण अपने अहंकार पर अपन जो भार महसूस करते हैं तो क्या कहलाता है? वो दबाव कहलाता है। फिर आती है द्वंद्व या संघर्ष। द्वंद्व या संघर्ष क्या होता है? जब व्यक्ति के सामने दो समान और विपरीत परिस्थितियां हो तथा किसी एक का चयन करना हो तो यह स्थिति क्या कहलाती है? द्वंद्व कहलाती है। जब अपने पास दो विकल्प हो, एक दो तो समान और दो असमान, तो किसी एक का चयन करना हो, दो तो समान हो सकते हैं या फिर दोनों असमान हो सकते हैं, और दोनों में से किसी एक का चयन करना हो तो वो स्थिति क्या कहलाती है? द्वंद्व कहलाती है। और इस द्वंद्व का संबंध किससे है? द्वंद्व का संबंध चेतन स्तर से होता है। इस द्वंद्व का संबंध जो है चेतन स्तर से होता है। और द्वंद्व के तीन प्रकार होते हैं, उपागम उपागम द्वंद्व। जब व्यक्ति के सामने दो परिस्थितियां हो और दोनों ही उसकी इच्छा के अनुकूल हो, लेकिन एक का चयन करना पड़े। उपागम उपागम द्वंद्व में क्या आएगा? व्यक्ति के सामने दो परिस्थितियां हो और दोनों उसकी इच्छा के अनुकूल हो, पर एक का चयन करना पड़े तो वो द्वंद्व कहलाएगा उपागम उपागम द्वंद्व। इसका उदाहरण आएगा जैसे कि अपने पास नौकरी लग चुकी है और विवाह के लिए अपने पास अनेक प्रस्ताव आ रहे हैं, लेकिन विवाह के लिए प्रस्ताव तो अनेक है पर चुनना कितने को है? एक को ही चुनना है, ज्यादा तो नहीं चुन सकते। तो इसका क्या कहना है कि व्यक्ति के सामने दो परिस्थितियां हो और दोनों ही उसकी इच्छा के अनुकूल हो, मतलब विवाह के लिए अनेक प्रस्ताव आ रहे हैं लेकिन चुनना किसको है? एक ही है, तो ये कहलाएगा उपागम उपागम द्वंद्व। फिर आता है परिहार परिहार द्वंद्व। परिहार परिहार द्वंद्व में आएगा जब व्यक्ति के सामने दो प्रतिकूल परिस्थितियां हो लेकिन किसी एक को चुनना पड़े, दोनों ही उसकी इच्छा के अनुकूल हो लेकिन फिर भी एक को चुनना पड़े, तो ये कहलाएगा परिहार परिहार द्वंद्व। और इसका उदाहरण क्या आएगा कि किसी के पास अगर नौकरी के दो विकल्प हैं, दोनों ही इसकी इच्छा के प्रतिकूल हैं, लेकिन जिम्मेदारी का बोझ पड़ चुका है, अगर गवर्नमेंट जॉब नहीं लग रही है तो भी नौकरी तो करनी ही पड़ेगी, तो प्राइवेट जॉब है लेकिन जिम्मेदारियों के कारण नौकरी तो करनी पड़ेगी, तो इच्छा के अनुकूल होने पर भी जॉब करनी पड़ेगी। तो ये क्या कहलाता है? जब व्यक्ति के सामने दो प्रतिकूल परिस्थितियां हो और दोनों ही उसकी इच्छा के अनुकूल नहीं हो और प्रतिकूल हो, लेकिन किसी एक को चुनना पड़े तो वो कहलाएगा परिहार परिहार द्वंद्व। फिर आएगा उपागम परिहार द्वंद्व। इसमें आता है कि जो व्यक्ति व्यक्ति के सामने दो परिस्थितियां हो और एक उसकी इच्छा के अनुकूल हो और एक उसकी इच्छा के प्रतिकूल, लेकिन एक को चुनने का दबाव हो, वह कहलाएगा उपागम परिहार द्वंद्व। दो परिस्थितियां हैं, एक उसकी इच्छा के अनुकूल और एक उसकी उसकी इच्छा के प्रतिकूल, तो दोनों में से एक का चयन करना है तो वो कहलाएगा उपागम परिहार द्वंद्व। इसका उदाहरण है कि घर वालों की इच्छा के विरुद्ध लव मैरिज करूं या नहीं। अगर लव मैरिज कर लेता हूं तो घर वाले बाहर निकाल देंगे, लव मैरिज नहीं करूंगा तो वो छोड़ के चली जाएगी। तो यह कहलाता है कि व्यक्ति के सामने दो परिस्थितियां हैं, एक तो उसकी इच्छा के अनुकूल और एक उसकी इच्छा के प्रतिकूल, लेकिन एक को चुनने का दबाव हो तो वो कहला, कौन सा द्वंद्व कहलाता है? उपागम परिहार द्वंद्व। अब आता है भग्नाशा, कुसमायोजन का पांचवा तत्व भग्नाशा। भग्नाशा का सामान्य अर्थ होता है आशाओं का टूट जाना। आशाओं का टूट जाना भग्नाशा का सामान्य अर्थ है। जब व्यक्ति की इच्छा की प्राप्ति में कोई बाधा उत्पन्न होती है जिससे कि लक्ष्य की प्राप्ति या इच्छा की संतुष्टि असंभव लगती है, तो इस स्थिति में उत्पन्न होने वाला सांवेगिक तनाव, इमोशनल स्ट्रेस भग्नाशा कहलाता है। जैसे नौकरी नहीं लगने पर कुंठा ग्रसित हो जाना। यह हो गए कुसमायोजन के तत्व। अब आता है अपने समायोजन की रक्षात्मक युक्तियां। इससे हर एग्जाम में एक क्वेश्चन डेफिनेटली फिक्स है, तो आज अपने को याद कर लेंगे हम, तो इससे क्वेश्चन गलत नहीं होगा। समायोजन की रक्षात्मक युक्तियों में से आती हैं प्रत्यक्ष विधियां और फिर आएगी अप्रत्यक्ष विधियां। तो प्रत्यक्ष विधियों में सबसे पहला आता है बाधा निराकरण, वैकल्पिक साधन अपनाना, उद्देश्यों का प्रतिस्थापन और परिस्थितियों का विश्लेषण और निर्णय। यह हो गई समायोजन की रक्षात्मक युक्तियों में से प्रत्यक्ष विधियां। याद रखना, क्वेश्चन ऐसे ही पूछता है कि निम्न में से समायोजन की अप्रत्यक्ष विधि नहीं है, तो ये प्रत्यक्ष विधियों में से चार में से एक आ जाती है। तो याद रखना प्रत्यक्ष विधियां हैं बाधा निराकरण, वैकल्पिक साधन अपनाना, उद्देश्यों का प्रतिस्थापन और परिस्थितियों का विश्लेषण और निर्णय। अब आती हैं अप्रत्यक्ष विधियां। अप्रत्यक्ष विधियों में कौन कौन सी हैं? पंद्रह अप्रत्यक्ष विधियों में है। पहली आएगी दिवा स्वप्न। दिवा स्वप्न के बारे में सभी जानते हैं, सपने देखना जागते जागते हुए। कल्पना तरंग भी कहते हैं दिवा स्वप्न को। इसमें व्यक्ति जो है वो सपनों के द्वारा समायोजन स्थापित करता है। जैसे हवाई किले बनाता है, हवाई किले दिवा स्वप्न में बनाने लग जाता है वो। जैसे एक बालक जो बिल्कुल अध्ययन नहीं करता है फिर भी वह सोचता है कि वह प्रथम स्थान उसी का होगा। कोई पढ़ता है नहीं लेकिन फिर भी सोचता है उसकी जॉब लग जाएगी, तो इसमें क्या कहलाता है? वो दिवा स्वप्न कहलाता है, जिसे कल्पना तरंग भी कहते हैं, और इसमें हवाई किले बुने जाते हैं। दूसरा आता है तादात्म्यीकरण। तादात्म्यीकरण के अंदर आता है कि जब व्यक्ति अपनी पहचान या विशेषता को भूलकर किसी अन्य की पहचान या विशेषता को ग्रहण कर लेता है तो उसे तादात्म्यीकरण कहते हैं। किसी दूसरे की विशेषता को अपने के अपने अंदर अपना लेना। जैसे किसी एक्टर की तरह कपड़े पहनकर स्वयं को उसके जैसा महसूस करना कि आज तो मैं सलमान खान लग रहा हूं।
अपनी पहचान किसी प्रतिष्ठित व्यक्ति के साथ स्थापित करना। तो ये क्या कहलाएगा? अपनी पहचान जो है अपनी पहचान को तो भूल गया और किसी दूसरे की पहचान या विशेषता को ग्रहण कर लेता है, तो वो क्या कहलाएगा? तादात्म्यीकरण कहलाता है। फिर आता है प्रतिकरण। प्रतिकरण का अर्थ होता है इच्छा के विपरीत व्यवहार का प्रदर्शन करना। इच्छा के विपरीत व्यवहार का प्रदर्शन करना, जैसे माता पिता से डांट खाने पर भी विनम्रता से पेश आना, जो कि आजकल कोई करता नहीं है। माता पिता से डांट खाने पर भी विनम्रता से पेश आना, यह होता है प्रतिकरण का उदाहरण, लेकिन आजकल कोई ऐसा करता नहीं, विनम्रता तो भूल चुके हैं। फिर आता है जैसे उदाहरण है इसका, नौकर का मालिक से डांट खाने पर भी हंसकर बात करना, यह भी आजकल नहीं होता है। तो प्रतिकरण का अर्थ याद रखना, इच्छा के विपरीत व्यवहार का प्रदर्शन करना, यह आता है प्रतिकरण में। फिर आता है इसके बाद दमन। दमन का अर्थ होता है कि जब किसी व्यक्ति की अधूरी इच्छा समय के साथ उसके चेतन मन से हटकर अचेतन मन में चली जाती है तो उसे दमन कहते हैं। मतलब जब किसी व्यक्ति की कोई अधूरी इच्छा इच्छा हो रही है लेकिन कोई काम है तो समय के साथ उसके चेतन मन से हटकर अचेतन मन में चली जाती है तो उसे क्या कहते हैं? दमन कहते हैं। इसका उदाहरण से आपको स्पष्ट हो जाएगा कि टीवी देखने की इच्छा हो रही है लेकिन नौकरी या अध्ययन करने से यह इच्छा समय के साथ अचेतन मन में चली जाती है। टीवी देखने, एक निश्चित उम्र तक टीवी देखने की इच्छा होती है, लेकिन अगर फिर अपनी कहीं जॉब लग जाती है, अपन थोड़े अनुभव हो जाता है अपने को जॉब का या फिर अध्ययन करने लग जाते हैं, तो टीवी देखने की इच्छा जो है वो समय समय के साथ अचेतन मन में चली जाती है। जैसे थोड़े दिन तक अपन मैच देख सकते हैं, लेकिन जब उम्र बढ़ती जाती है तो मैच का शौक खत्म होता जाता है। पहले एक बॉल भी नहीं छोड़ते थे क्रिकेट की, लेकिन अब ऐसी उम्र हो चुकी है कि मतलब मैच देखने का भी मन नहीं करता है, क्योंकि नौकरी या अपन स्टडी में उलझे हुए हैं। तो टीवी देखने की इच्छा होने पर भी नौकरी या अध्ययन करने से यह इच्छा समय के साथ अचेतन मन में चली जाती है। तो यह क्या कहलाएगा? दमन कहलाता है। शमन में आएगा, शमन में आएगा कि शमन में व्यक्ति अपनी इच्छा को जानबूझकर अचेतन मन में समाप्त करता है। शमन के अंतर्गत व्यक्ति अपनी इच्छा को जानबूझकर अचेतन मन में समाप्त करता है। जैसे एक व्यक्ति के पुत्र की मृत्यु होने पर उसकी याद को बलपूर्वक भूलने की कोशिश करना, जो कि उसके लिए असंभव है। ये किसके अंतर्गत आएगा? शमन के अंतर्गत। मतलब शमन के अंतर्गत व्यक्ति अपनी इच्छा को जानबूझकर अचेतन मन में समाप्त होता है। मतलब उसके पुत्र की डेथ हो चुकी है तो उसकी याद आ रही है, लेकिन उसकी याद को वो बलपूर्वक भूलने की कोशिश कर रहा है, तो वो किसके अंतर्गत आएगा? शमन में। फिर आएगा अन्यारोपण। अन्यारोपण में आता है कि व्यक्ति अपने सकारात्मक संवेग मूल व्यक्ति से हटाकर किसी अन्य या तटस्थ पर प्रकट करता है। अन्यारोपण के अंतर्गत आता है कि व्यक्ति अपने सकारात्मक संवेग मूल व्यक्ति से हटाकर किसी अन्य या तटस्थ पर प्रकट करता है। जैसे प्रेम में असफल होने पर उसकी फोटो से प्रेम करना, किसी से प्यार किया लेकिन असफल हो गया तो वो क्या करेगा? मूल संवेग से हटाकर सकारात्मक संवेग मूल व्यक्ति से हटाकर क्या करेगा? उसकी फोटो से चिपका रहेगा और उसकी फोटो से ही प्रेम करेगा। तो यह क्या कहलाता है? अन्यारोपण कहलाता है।
फिर इसके बाद आता है विस्थापन। विस्थापन क्या होता है? व्यक्ति अपने नकारात्मक संवेग मूल व्यक्ति से हटाकर किसी अन्य या तटस्थ पर प्रकट करता है। एक तो था अन्यारोपण, जिसमें व्यक्ति अपने सकारात्मक संवेग जो है वो मूल व्यक्ति से हटाकर किसी अन्य या तटस्थ पर प्रकट करता था, सकारात्मक संवेग। लेकिन विस्थापन में क्या आ रहा है? व्यक्ति अपने नकारात्मक संवेग मूल व्यक्ति से हटाकर किसी अन्य या तटस्थ पर प्रकट कर रहा है। इसका उदाहरण है, जैसे माता पिता ने अगर डांट दिया है तो वो क्या कर रहा है? दीवारों पर लात मार रहा है। अपना गुस्सा किस पर निकाल रहा है? दीवारों पर। तो अपना नकारात्मक संवेग मूल व्यक्ति से माता पिता को तो मार नहीं सकता, मार भी देते हैं, अभी समाचार में चल ही रहा है, किसी ने हत्या कर दी, किसी ने क्या कर दिया। तो व्यक्ति अपने नकारात्मक संवेग जो है वो मूल व्यक्ति से हटाकर किसी अन्य तटस्थ पर प्रकट करता है। जैसे माता पिता ने उसको डांट दिया तो नकारात्मक संवेग हो गया, लेकिन वो अपना गुस्सा किस पर उतार रहा है? मूल व्यक्ति से हटाकर किसी अन्य तटस्थ पर प्रकट कर रहा है, दीवारों पर लात मारना। जैसे माता पिता से डांट खाने पर छोटे भाई को पीटना, तो ये किसके अंतर्गत आएगा? विस्थापन के अंतर्गत आएगा। याद रखना, अपने नकारात्मक संवेग जो है वो मूल व्यक्ति से हटाकर किसी अन्य या तटस्थ पर प्रकट करता है। फिर इसके बाद आता है क्षतिपूर्ति। इसमें व्यक्ति एक क्षेत्र की कमी को अन्य माध्यम से पूरा करता है। जैसे इंग्लिश में अगर वो कमजोर है तो लेकिन बाकी सभी विषय पर उसकी पकड़ मजबूत बनाना किसके अंतर्गत आएगा? क्षतिपूर्ति। अगर किसी की लंबाई कम है तो वो ऊंची एंडी के सैंडल पहनकर अपनी इस कमी को पूरी कर रही है, तो किसके अंतर्गत आएगा? क्षतिपूर्ति के अंतर्गत। फिर आएगा रूपांतरण। रूपांतरण के अंतर्गत आता है कि जब कोई कार्य इच्छा अनुसार नहीं होता तो शरीर की ऊर्जा जो है वो बीमारियों के रूप में निकलती है। जब कोई कार्य इच्छा अनुसार नहीं होता तो शरीर की ऊर्जा विभिन्न बीमारियों के रूप में निकलती है। आप लोगों ने कई बार देखा होगा, ऐसे भी स्टूडेंट होते हैं जो परीक्षा के भय से एग्जाम के टाइम में बीमार हो जाते हैं। तो जब कोई कार्य इच्छा अनुसार नहीं होता, अगर वो नहीं पढ़ पाते तो स्ट्रेस से वो बीमार हो जाते हैं। तो इसके अंतर्गत क्या आएगा? रूपांतरण। कि जब कोई कार्य इच्छा अनुसार नहीं होता है तो शरीर की ऊर्जा जो है विभिन्न बीमारियों के रूप में निकलती है, जैसे बेहोशी या चक्कर आना। फिर आता है अंतःप्रक्षेपण। अंतःप्रक्षेपण के अंतर्गत आता है कि व्यक्ति बाहरी वातावरण के अनुसार व्यवहार करता है। अगर बाहरी वातावरण में कोई दूसरे खुश है तो वो भी उनके अनुसार खुश रहना सीख जाता है। तो अंतःप्रक्षेपण के अंतर्गत आता है दूसरों की खुशी में खुश रहना, इसका उदाहरण है कि व्यक्ति बाहरी वातावरण के अनुसार व्यवहार करता है। फिर आता है प्रतिगमन या पलायन। इसमें व्यक्ति समस्या आने पर आयु के विपरीत जाकर या बालक की तरह व्यवहार करता है। प्रतिगमन या पलायन में व्यक्ति समस्या आने पर क्या करता है? बच्चे के जैसे व्यवहार करता है। अपनी आयु जैसे तीस साल है लेकिन कोई समस्या आ गई है तो वो दस साल के बच्चे के जैसे रोने लग जाएगा या उसके जैसे व्यवहार करेगा या जिद करेगा। जैसे समस्या आने पर बच्चे की तरह रोना, जैसे एक विवाहित महिला के समस्या आने पर अपनी माँ की गोदी में सिर रखकर सोना, तो ये किसके अंतर्गत आएंगे? प्रतिगमन या पलायन में। फिर आता है शोधन या मार्गांतीकरण या उदात्तीकरण। एक ही नाम है ये, शोधन भी कहते हैं, मार्गांतीकरण भी कहते हैं और उदात्तीकरण भी कहते हैं। इसके अंतर्गत क्या आता है? समाज द्वारा अमान्य व्यवहार को मान्य व्यवहार में परिवर्तित करना क्या कहलाता है? शोधन, मार्गांतीकरण या उदात्तीकरण। इसका उदाहरण देखिए आप, जैसे कि तुलसीदास जी द्वारा पत्नी के समझाने पर अपने पत्नी प्रेम को राम प्रेम में बदलना। पहले पत्नी से प्रेम करते थे, पत्नी ने समझाया कि इतना प्रेम काफी नहीं है, इतना प्रेम बहुत ज्यादा हो जाता है, प्रेम इतना ज्यादा भी काफी हद से ज्यादा हो जाए तो भी वो अच्छा नहीं होता। तो उन्होंने क्या किया, अपने पत्नी प्रेम को किसमें बदला, भगवान श्री राम के प्रेम में बदल दिया। तो इसके अंतर्गत आता है शोधन, मार्गांतीकरण या उदात्तीकरण के अंतर्गत आता है। जैसे एक लड़का है, वो बहुत लड़ाई झगड़ा करता था, तो उसको किसी ने कहा कि लड़ाई झगड़ा करने से मतलब नहीं, अगर तेरे को लड़ाई झगड़ा करना है तो क्या कर, बॉक्सिंग में जा। तो वो बॉक्सिंग में चला गया, शोधन कर लिया उसने, तो अपनी टैलेंट को इसने किसमें अपनाया, बॉक्सिंग में। तो ये कह रहा है कि समाज द्वारा जो अमान्य व्यवहार है उसे किसमें बदलना, मान्य व्यवहार में परिवर्तित करना किसके अंतर्गत आता है, शोधन, मार्गांतीकरण या उदात्तीकरण में। अब आता है औचित्य स्थापना या युक्तिकरण। एक ही नाम है, औचित्य स्थापन या युक्तिकरण। इसके अंतर्गत याद रखना औचित्य स्थापन और युक्तिकरण तथा प्रक्षेपण, इन दोनों में थोड़ा सेम है, याद रखना कि जब कोई व्यक्ति किसी वस्तु को प्राप्त नहीं कर पाता तो वह उसी में कमी निकालता है। अगर किसी वस्तु को प्राप्त करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन नहीं प्राप्त हुई तो उस वस्तु में ही कमी निकालेंगे। जैसे अगर जॉब लगना चाह रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, तो कहेंगे कि अगर अपन असफल होते हैं तो उस, उस जॉब के बारे में कहेंगे कि वो जॉब तो मेरे लायक है ही नहीं। तो जिस वस्तु को प्राप्त कर रहे हैं उसी वस्तु में अपन अगर कमी निकाल रहे हैं तो वो कहलाएगा औचित्य स्थापन या युक्तिकरण। जैसे अंगूर ना मिलने पर कहना कि अंगूर तो खट्टे हैं। जिस वस्तु को प्राप्त करने की कोशिश की अंगूर को, लेकिन अंगूर नहीं मिले तो उस अंगूर में ही कमी निकालना कि अंगूर तो खट्टे हैं इसलिए मैं, मुझे मैंने नहीं लिए, तो वो कहलाएगा औचित्य स्थापन या युक्तिकरण। फिर आता है प्रक्षेपण। इसके अंतर्गत क्या आता है, देखिए कि जब कोई व्यक्ति किसी वस्तु को प्राप्त नहीं कर पाता है तो उसकी जिम्मेदारी वो किस पर डाल देता है, दूसरों पर डाल देता है। औचित्य स्थापन में तो उसी वस्तु में कमी निकाल रहा है, लेकिन प्रक्षेपण में अगर किसी वस्तु को प्राप्त नहीं कर पाता है तो उसकी जिम्मेदारी दूसरों पर डाल देता है। जैसे नाच ना जाने आंगन टेढ़ा, नाचना आता नहीं है लेकिन कह रहा है क्या कि मेरे को तो आंगन टेढ़ा है इसलिए मैं यहाँ पर मुझे नाचना सही ढंग से नहीं आ रहा, तो ये क्या कहलाएगा, प्रक्षेपण कहलाता है। फिर आता है उन्नयन। उन्नयन के अंतर्गत क्या होता है, इसमें व्यक्ति असफलता हाथ लगने पर रचनात्मक कार्यों में लग जाता है। व्यक्ति असफलता हाथ लगने पर रचनात्मक कार्यों में लग जाता है, कोई लेखक बन जाता है, कोई संगीतकार बन जाता है। जैसे बिरजू बावरा का प्रेम में असफल होने पर संगीतकार बनना क्या कहलाएगा, उन्नयन के अंतर्गत आएगा कि बिरजू बावरा प्रेम में असफल हुआ, क्या बना, संगीतकार। तो व्यक्तियों को असफलता हाथ लगी तो वो फिर रचनात्मक कार्यों में अपना टाइम स्पेंड करने लग जाता है, रचनात्मक कार्यों में लग जाता है। तो ये आएगा उन्नयन के अंतर्गत। अब देख लेते हैं अपन इसके कुछ उदाहरण। विधानसभा चुनाव हारने पर कहना कि राजनीति गंदी है। देखिए आपको बताया था जिस वस्तु को प्राप्त करना चाह रहे हैं अगर उसी में कमी निकालता है तो क्या कहलाएगा, औचित्य स्थापन। विधानसभा पॉलिटिक्स से संबंधित है तो विधानसभा चुनाव हारने पर कहना है कि राजनीति गंदी है, किसमें आएगा, औचित्य स्थापन में। विकलांग बालक द्वारा अन्य क्षेत्र की योग्यता प्राप्त करना, विकलांग बालक है लेकिन मेहनत करके अन्य क्षेत्र की योग्यता प्राप्त करना है, किसमें आएगा, क्षतिपूर्ति। लड़ाई झगड़े वाले बालक का मुक्केबाज बनना आपको बताया था, शोधन, मार्गांतीकरण, उदात्तीकरण।
धन प्राप्त न होने पर कहना कि धन से नैतिक पतन होता है। धन प्राप्त करना चाह रहे हैं लेकिन धन प्राप्त नहीं हुआ तो उसी वस्तु में कमी निकाल रहे हैं, धन में क्या आएगा? औचित्य स्थापन। बुजुर्ग के प्रति आदर भाव न होने पर भी आदर करना प्रतिकरण, वो आपको विनम्र वाले भाव में बताया था प्रतिकरण। सुंदर स्त्री से विवाह न होने पर उसे चरित्रहीन बताना क्या कहलाएगा? औचित्य स्थापन। सुंदर स्त्री से विवाह करना चाहता है लेकिन उससे नहीं हुआ तो उसे चरित्रहीन बता रहा है, तो ये क्या कर रहा है? औचित्य स्थापन। माता पिता से डांट खाने पर बगीचे में फूल तोड़ना, नकारात्मक संवेग को किसी तटस्थ पर प्रकट कर रहा है। माता पिता ने डांटा तो बगीचे में जाकर फूल तोड़ने लगा तो विस्थापन। पति पत्नी में झगड़ा होने पर बच्चे को धमकना, बच्चे की पिटाई करना किसमें आएगा? विस्थापन में। फिर आएगा मां न बन पाने पर बच्चा गोद लेना, क्षतिपूर्ति। एक क्षेत्र में अगर वो कमजोर है तो दूसरे से उसकी क्षतिपूर्ति करना, गोद लेना बच्चा तो क्षतिपूर्ति में आएगा। मां न बन पाने पर शिशु पालन गृह खोलना किसमें आएगा? उन्नयन में। रचनात्मक कार्यों में लग जाता है। अगर किसी कार्य में असफलता हाथ लगती है तो उस रचनात्मक कार्यों में लग जाता है। मां नहीं बन पाया तो शिशु पालन गृह खोल लिया तो किसमें आएगा? उन्नयन में। युद्ध में पराजित होते हुए देखकर सैनिकों का कहना है कि उन्हें दिखाई नहीं दे रहा है, किसके अंतर्गत आएगा? प्रक्षेपण में। मतलब किसी चीज को अगर पाने की कोशिश कर रहे हैं तो नहीं पाई गई तो उसको क्या कहेंगे? दूसरे के ऊपर डाल देंगे कि हार तो रही है, बहाना बना देते हैं कि दिखाई नहीं दे रहा है, दूसरा दूसरे के ऊपर डाल दिया ये आरोप, तो ये क्या कहलाएगा? प्रक्षेपण। किसी शोक सभा में किया जाने वाला व्यवहार आपको बताया था अंतः प्रक्षेपण में वातावरण के अनुसार खुश होना, कि बाहर अगर शोक सभा में शामिल है तो क्या कहलाएगा? अंतः प्रक्षेपण कहलाएगा, वो भी दुखी होगा, तो किसी शोक सभा में किया जाने वाला व्यवहार अंतः प्रक्षेपण कहलाता है। प्रेम में असफल होने पर पशु पक्षियों से प्रेम करना, यह आएगा अन्यारोपण। आपको बताया था अन्यारोपण में कि व्यक्ति अपने सकारात्मक संवेग मूल व्यक्ति से हटाकर किसी अन्य तटस्थ पर प्रकट करता है। जैसे प्रेम में असफल होने पर उसकी फोटो से प्रेम करना, और इसमें क्या आया? प्रेम में असफल होने पर पशु पक्षियों से प्रेम करना, यह आएगा अन्यारोपण। गाड़ी न खरीद पाने के कारण कहना कि साइकिल चलाने से कसरत हो जाती है। गाड़ी तो खरीद नहीं पाया, प्राप्त नहीं हो पाई, तो उसको क्या कह रहा है? साइकिल चलाने से ही कसरत हो जाती है, औचित्य स्थापन में आएगा। भारत की जीत पर कहना कि हम जीत गए, किसमें आएगा? तादात्म्यकरण, किसी और की विशेषता को अपने अंदर ग्रहण करना। यह आपका टॉपिक हो गया समायोजन वाला कंप्लीट। अगर आपको पसंद आया तो इसे लाइक करें। आपको नोट्स चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में नंबर मिल जाएंगे, आप उस नंबर पर मैसेज कॉल करके पूछ सकते हैं। तो पढ़ते रहिए आपके अपने चैनल के साथ। वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।